Hello and welcome back to super coaching testbook banking channel. फटाफट सभी लोग आ जाइए, यहाँ पर क्लास की शुरुआत कर लेते हैं। यस नीरज, क्लास होगी, क्यों नहीं होगी, मैं आ गई हूँ, आप लोग भी आ जाइए। Hello Hardeep, actually class four five को शेड्यूल थी एंड फोर फाइव होते ही मैं आ गई हूँ, ठीक है। तो let's start the session without any further delay, because further delay क्या डिले ही नहीं हुई है। चलो ठीक है, क्लास शुरू कर लेते हैं, मेमोरी बेस्ड सेशन। अगर आप लोगों ने एनालिसिस नहीं देखा है तो ज़रूर से देखिए। ओ yes Hardeep, happy new year, happy new year. भूल ही जाते हैं कि आज नया साल है, हैप्पी न्यू ईयर। तो आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर, जो लोग भी यहाँ पर हैं, ठीक है। नीरज, जीएस का मेमोरी बेस्ड पेपर नहीं हो पाएगा आज, सर अवेलेबल नहीं है, इसलिए let's see कि क्या बेस्ट पॉसिबल हम लोग आपके लिए कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी क्लास की तरफ चलते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ। Hello Vineet, good evening and happy new year everyone. पहला क्वेश्चन आपके सामने, फटाफट फटाफट आंसर करिए। हैप्पी न्यू ईयर सोमू, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। इजी क्वेश्चन है, गलती ना करें आप लोग, ठीक है। आइदर और, ओके एक सेकेंड, हाँ ओके। आर यहाँ है, यू यहाँ है, दोनों के बीच का रिलेशन वाई के through. R is greater than equal to Y, Y is greater than equal to U. R क्या है, greater than equal to U, that is R is either greater than U और R is equal to U, ठीक है। यहाँ पर आइदर वन और टू। नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ नीरज, सारा शिफ्ट का एनालिसिस होगा, तीन शिफ्ट ऑलरेडी हो चुकी हैं, तीनों का एनालिसिस हो गया है, फोर्थ शिफ्ट का एनालिसिस भी हम लोग कर रहे होंगे, डोंट वरी। फाइव थर्टी पे हम लोग कर रहे होंगे थर्ड शिफ्ट का, फोर्थ शिफ्ट का एनालिसिस। यहाँ पर क्या दिया है, एल और बी के बीच का अगर रिलेशन देखें, L is greater than N, N is less than B, दोनों के बीच का रिलेशन डिफाइन नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। H is greater than J, H कहाँ है, यहाँ पर है, J कहाँ है, यहाँ पर है। दोनों को अगर देखें, H is greater than N आ रहा है, यहाँ पर J is greater than N, या फिर कह सकते हैं N is less than J। तो ये दोनों क्या है, ऑपोजिट साइन है, ये भी नहीं निकलेगा, neither one nor two. Clear है।
क्लियर है सभी को? चले आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। एम और ओ के बीच का रिलेशन बताना है। M is less than equal to N, N is, N और ओ के बीच का रिलेशन नहीं निकल पाएगा क्योंकि दोनों क्या है, ऑपोजिट साइन है, तो एम और ओ के बीच का भी रिलेशन नहीं निकलेगा। के और एन के बीच की बात करूं तो दोनों ऑपोजिट रिलेशन है, इसका भी रिलेशन नहीं निकलेगा। फिर से neither one nor two. Next अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले बताना चाहूंगी आगे वाले, आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए अगर आपको बैंकिंग SuperCoaching लेनी है तो आप मेरा COUPON Code NEHA लगाकर SuperCoaching परचेज कर सकते हैं। Next question, D is less than equal to F. D और एफ का डायरेक्ट रिलेशन बन रहा है, D is less than F. यहाँ पर इक्वल टू भी पूछा है तो this will be wrong. A is less than H पूछा है, ए यहाँ है, A is greater than D, D is less than H, opposite sign, ये भी गलत, neither one nor two. Next question, forward backward में पेयर ढूंढने हैं, जल्दी जल्दी ढूंढ के बताओ कितने हैं, तब तक मैं वर्ड लिख लेती हूँ। कितने मिले? योगराज कह रहे हैं टू, टू या ऑप्शन टू, क्या कहना चाह रहे हो?
Let's check. 22 से 23, 24 सारे छोटे नंबर हैं, नहीं होगा। 1 से 2 3 4 5 6 7 8 9 नहीं हो रहा है। 14 15 16 17 18 19 20 21 नहीं हो रहा है। 9 10 11 12 13 14 15 नहीं है। 8 9 एक ये बन रहा है, 10 11 12 एक ये बन रहा है। 8 से 12 बना है तो 9 से भी 12 बनेगा, 3 तो यही हो गए, ठीक है। उसके बाद 12 से 14, ठीक है, 12 से 14 एक बन गया, 4 हो गए। और देखते हैं, यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। 14 15 16 नहीं है, 7 से नहीं है, 12 से नहीं, 25 से नहीं है, तो 12 13 14 ये हो गया है। 15 16 17 18 19 20 21 नहीं हो रहा है। 7 8 9 7 8 9 एक और बना है, तो 1 2 3 4 5, 5 तो हो गए हैं, तो हम आंसर कर सकते हैं मोर देन 4, ठीक है, ठीक है, option number 1। Next question, coding decoding का क्वेश्चन है, यहाँ से सॉल्व करते हैं। फर्स्ट शिफ्ट में फिक्टिशियस कोडिंग देखने को मिली थी, 4 क्वेश्चन, फटाफट फटाफट आंसर करेंगे। आइस का कोड आपको बताना है, कैसे ढूंढते हैं जल्दी कोड। आइस का कोड, यहाँ पर आइस है, stem melts more get, tail on melts more, world tell more get. Ice सिर्फ यहाँ पर है तो कोड भी सिर्फ यहीं पर होगा। एस टी दोनों में दिख रहा है, नहीं होगा। एस ए दोनों में दिख रहा है, नहीं होगा। जे वाई कहीं नहीं है, एक्स वाई कहीं नहीं है, इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है, either one, either J X और जे वाई और एक्स वाई, ठीक है। इसको बता दें कैसे करते हैं सीरीज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उसमें बता दूंगी दोबारा से। सीरीज ऐसा है, आपको ये देखना है अगर वर्ड एक स्टेटमेंट में है तो उसका कोड भी होगा, एक ही स्टेटमेंट में होगा, जाहिर सी बात है, राइट। अगर वर्ड तीन स्टेटमेंट में है तो कोड तीन स्टेटमेंट में होगा। This is basic general knowledge, ठीक है। तो आप उसी आ, को फॉलो करते हुए, बेसिक जनरल नॉलेज को फॉलो करते हुए आंसर फाइंड करते हो, ठीक है। एक बार एग्जाम्पल फिर से देख लेते हैं। मोर एज का कोड बताना है, मोर एज यहाँ नहीं है, मोर यहाँ पर है, टेल ऑन मेल्ट्स मोर यहाँ पर है, वर्ल्ड टेल मोर, ठीक है। देखो एज हमारे पास नहीं है, हमारे पास मोर है। मोर तीन स्टेटमेंट में है तो वर्ड तीनों में कॉमन होना चाहिए।
तीनों में कौन सा वर्ड कॉमन है? एनएम कॉमन दिख रहा है, क्या कोई और वर्ड कॉमन है? नहीं। ई आई नहीं है तीनों में, ऐसे नहीं है, एस टी भी नहीं है। तो मोर का कोड क्या होगा? एनएम। एनएम यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ठीक है। अब बचे हमारे पास दो ऑप्शन जहां पर एनएम है। एज हमारे पास इन स्टेटमेंट में नहीं है, यानी कि एज का जो कोड होगा वो क्या होगा? एक यूनिक कोड होगा जो यहाँ पर नहीं होगा। एसटी की अगर मैं बात करूँ, हमें यहाँ पर दिया हुआ है, यानी कि एसटी एज का कोड नहीं होगा। एसटी का कोड, ये एज का कोड क्या हो जाएगा? जेड सी, क्योंकि यूनिक कोड चाहिए हमारे स्टेटमेंट में नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, एसटी का कोड, एसटी यहाँ है, एसटी यहाँ है और कहीं नहीं है। दोनों में क्या कॉमन है? स्टेम कॉमन है, गेट कॉमन है, ठीक है। स्टेम और गेट कॉमन है तो स्टेम और गेट में से कुछ भी हो सकता है। क्या स्टेम और गेट कहीं और दिया है? देखो गेट यहाँ पर दिया है बट यहाँ पर एसटी नहीं है, यानी कि गेट वर्ड नहीं है जिसकी हमें तलाश है। हमारा वर्ड हो जाएगा stem, option number two. Clear? Next question, world, stem get eyes recall, stem melts more get, world कहाँ है? लास्ट वाले में। अब अगर देखो सीरीज और बाकी सारे स्टूडेंट सुनो, वर्ल्ड अगर लास्ट स्टेटमेंट में है तो उसका कोड भी सिर्फ वही होना चाहिए, वर्ड नहीं है तो कोड कैसे होगा? नहीं होगा, राइट। अगर हम यहाँ पर कोड्स को कंपेयर करते हैं, डीसी कहीं नहीं है तो डीसी पॉसिबल कोड हो सकता है। ऐसे की बात करूँ, फर्स्ट स्टेटमेंट में कोड है पर वर्ड ही नहीं है, तो यानी कि ये वर्ड को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। एनएम की बात करूँ, एनएम सेकंड थर्ड दोनों में है तो ये भी नहीं होगा। एनबी की बात करूँ, थर्ड स्टेटमेंट में है, ये भी नहीं होगा। तो बचा क्या? डीसी। वर्ल्ड का कोड क्या हो जाएगा? Option number one DC. Clear? Next question, happy new year Shakti, happy new year. Next question, which is different from the other. ये यहाँ पर कॉपी हो गया है, ये उसका क्वेश्चन नहीं है, ये डिफरेंट क्वेश्चन है, डिफरेंट फ्रॉम the other बताना है।
Second is different. Okay, positional values 22, 16 and 19, minus कितना हो रहा है 6 plus 3। Positional value 18, 13, 16, minus 5 plus 3। यहाँ पर क्या हो रहा है 15, 12, 15, 9, sorry just a second, 15, 9 and 12, minus 6 plus 3। यहाँ पर 23, 17 and 20, minus 6 plus 3। यहाँ पर 24, 18 and 21, minus 6 plus 3। हर जगह माइनस सिक्स प्लस थ्री हो रहा है, यहाँ पर माइनस फाइव हुआ है, इसलिए option 2 is different. Next question, floor arrangement 8 members का सुबह फर्स्ट शिफ्ट में आया था, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वेश्चंस हैं। आकृति पूछ रही है लेवल क्या रहेगा सेवेंथ को। आ, आकृति लेवल ऑलमोस्ट सेम ही रहना चाहिए, 19-20 का फ़र्क होना चाहिए, because at the end normalisation होगा ही। जब भी मल्टीपल शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है नॉर्मलाइजेशन होता ही है, तो शिफ्ट में यहाँ पर 19-20 का फ़र्क रखते हैं। ऐसा नहीं कि एक बिल्कुल ईजी और दूसरी बिल्कुल टफ दे दे, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर आपको लेवल ठीक ठाक ही मिलेगा, मैं कह सकती हूँ जैसा आज का था वैसा ही रहेगा, ठीक है। हेलो शालिनी, और यहाँ पर अभी जितने भी स्टूडेंट्स आए हैं, अभी ज्वाइन किया है, आप सभी लोगों को a very happy new year. फटाफट फटाफट आंसर करेंगे अभी नेक्स्ट क्वेश्चन का, हो जाएगा तो आप डन लिखेंगे।
अटेम्प्टेशन बता दो। आकृति, ऐसा है कि अटेम्प्ट जो है वो अभी आज के शिफ्ट की अगर मैं बात करूं, आज के तीन शिफ्ट हमने एनालिसिस किए हैं, तीनों शिफ्ट में 75 से 85 के बीच में ही बच्चों ने बताया है हमको, तो वही रह सकता है आगे भी, ठीक है। एट फ्रेंड्स हैं, एट स्टोरी बिल्डिंग है, लोअर मोस्ट फ्लोर वन है, टॉप मोस्ट ऐसे जाते जाते eight, eight seven six five four three two one, ठीक है, okay. Munna lives on floor number four, ठीक है, Munna on floor four. Two people stay between Sonu and Munna, two people, Sonu ऊपर भी रह सकता है, दूसरा क्या होगा, मुन्ना, टू पीपल सोनू, ठीक है। Five people live between Ravi and Sonu, one two three four five Ravi, one two three four five Ravi, ठीक है। Only one person is living between Ravi and Teju, Ravi and Teju one person यहाँ पर, वन पर्सन यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद Rinku is staying immediately above Vicky. Rinku अगर इमीडिएटली अबव विकी है तो यही एक पोजीशन है जहां पर Rinku is above Vicky and यहाँ पर Rinku above Vicky. Golu stays on one of the floors above Manu who is staying below Ravi, ठीक है। मनु, मनु के ऊपर गोलू, गोलू मनु, मनु कहाँ है? स्टेइंग बिलो रवि, यहाँ पर मनु इज बिलो रवि, यहाँ पर मनु इज अबव रवि। ये वाला कैंसिल हो जाएगा, ये वाला सही हो जाएगा। किस किस का ऐसा ही बना है? किस किस का ऐसा ही बना है? क्वेश्चंस पे चलें, क्वेश्चंस पे चलते हैं। ओके, पहला question, who staying on the top floor? Who staying on the top floor? Golu is staying on the top floor. Who is staying immediately above Rinku? Who is staying immediately above Rinku? Rinku के immediately above Munna, ठीक है, option three. Next question, how many people are staying between Rinku and Golu? Rinku and Golu के बीच में गोलू यहाँ है, रिंकू यहाँ, one two three four, four people between Rinku and Golu. Next, who is staying three floors above Munna?
Three floors above Munna, one two three, three floors above Munna Ravi, ठीक है। Next, who is living immediately below Vicky? Immediately below Vicky कौन है? सोनू। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोग हिंदी वाले जो भी हिंदी का देखना चाहते हैं आप लोग एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम इंग्लिश वाले पे चलेंगे, ठीक है। एक बार फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो जिसको भी हिंदी चाहिए। चलो इंग्लिश पे आ जाते हैं अब। ड्यूअल रो का क्वेश्चन हमें देखने को मिला था फर्स्ट शिफ्ट में, पांच पांच मेंबर बैठे थे, तो उसी के हिसाब से ये एक क्वेश्चन आपके लिए आया है। फटाफट आंसर करिए। डन। इतना टाइम नहीं ले सकते हैं आप एग्जाम में। ओके, हरदीप और नीरज का हो गया, सॉल्व कर लेते हैं। 10 persons are sitting in two parallel row containing 5 person each in such a way that there is an equal distance between adjacent person in row 1. P city are seated along facing south. Okay, एक दो तीन चार पाँच facing south, P Q R S T, ठीक है। उसके बाद 1 2 3 4 5 facing north, A B C D E. Therefore in the given sitting arrangement faces another member of the row, ठीक है। S sits third to the right of Q where either of them is sitting on any one of the extreme ends. Q कहाँ पर बैठा है? ऊपर बैठा है। S sits third to the right. Q यहाँ पर नीचे दिख रहा है तो 1 2 3 third to the right यहाँ पर आएगा। इसमें S कोने में है, एक और अरेंजमेंट बनाएंगे हम, उसमें हम Q को कोने में डालेंगे क्योंकि उन्होंने कहा है either of them is on the end. ठीक है, हो गया। Then the one who faces Q sit second to the right of E. यहाँ पर Q के सामने जो है second to the right of E है, Q के सामने जो है second to the right of E है। Two person sitting between B and E, two person sitting between B and E, नीचे पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, B की जगह नहीं है। Neither A nor C sits at end of the row, ठीक है, A और C साइड में नहीं बैठेंगे तो D बचा, D बैठ जाएगा, ठीक है। The immediate neighbour of A faces the person who sits immediately to the right of Q. Right of Q में जो पर्सन है वो कहाँ है? इमीडिएट नेबर ऑफ A है, तो A यहाँ पर होगा, C यहाँ पर होगा, ठीक है, क्योंकि A का neighbour immediate neighbour of Q को फेस कर रहा है। R and T are immediate neighbours of each other, T does not face the immediate neighbour of D. D का नेबर E है तो T इसके सामने नहीं बैठेगा, तो T यहाँ पे बैठेगा, T और R नेबर्स हैं तो यहाँ पे बचा Q आ जाएगा, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है? यस, यही भेजा है आप लोगों ने भी। चलो क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला question, who of the following is facing P? B is facing P, option 5. Next question, true regarding R. R faces one of the immediate neighbors of D. देख लेते हैं R के बारे में क्या क्या सही है, क्या क्या गलत है। R के बारे में ट्रू पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है R faces one of the immediate neighbors of D. Yes, R is facing E, that is immediate neighbor of D. P is one of the immediate neighbors of R. Option एक है लास्ट में all of the given are true, तो हमें इसलिए सारे चेक करने पड़ेंगे बिकॉज सारे चेक हो सकते हैं और ट्रू भी हो सकते हैं। P is one of the immediate neighbours of R, नहीं, गलत है। None of the given statement is true, ये भी गलत है। R sits to the immediate right of Q, R is not immediate right of Q. First वाला सिर्फ ट्रू है regarding R. Next question.
Who's facing T? T को फेस कर रहा है C, option number 4। Next question, what is the position of C with respect to A? C with respect to A, C with respect to A है तो C is immediate left of A, immediate left, option 2। Next question, exam में लेफ्ट राइट में कंफ्यूज नहीं होना, ड्यूअल रो है, कौन लेफ्ट देख रहा है कौन राइट देख रहा है, आई मीन नॉर्थ साउथ है, कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान से आराम से क्वेश्चन करिएगा, ठीक है। Four of the following five are alike which does not belong to the group. S P D B C, S P D B C, S P D B C, सारे कोने में बैठे हैं, सी कोने में नहीं है, तो answer will be option number 5। अच्छा, आगे जाने से पहले जस्ट अ रिमाइंडर कि आप लोग testbook सुपर कोचिंग कैसे परचेज कर सकते हैं, बिकॉज आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी है सुपर कोचिंग। FCI का तो आप अभी लोग एग्जाम दे दोगे, बट आगे नया साल शुरू हो गया है, आपको नए सिरे से प्रिपरेशन करनी है। अगर आपका यहाँ पर अभी तक कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ, आपका एम कोई दूसरा है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर अभी सेशन में जाना है। सेशन को पहले लाइक कर दीजिए, सेशन को शेयर कर दीजिए। शो मोर पे आप जाएंगे तो यहाँ पर आप बैंकिंग सुपर कोचिंग परचेज कर सकते हैं। और अगर आप एसएससी और रेलवे की भी तैयारी कर रहे हैं बैंक के साथ, तो आप कॉम्बो पैक भी परचेज कर सकते हैं। आपको बस करना क्या है, आपको कूपन कोड लगाना है मेरा, इससे आपको Maximum Discount मिलेगा। मेरा नाम है NEHA, आप इसको लगा सकते हैं, यहाँ पर Maximum Discount पा सकते हैं और सुपर कोचिंग से कर सकते हैं तैयारी, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंदी वाले स्क्रीनशॉट ले लो। फर्स्ट शिफ्ट में हमारे पास पूछा गया था अनसर्टेन रो, तो वही क्वेश्चन है, हिंदी वाले स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम चलते हैं इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश का क्वेश्चन आ गया, फटाफट आंसर करो।
हो जाए तो बताइए, जल्दी जल्दी आंसर करने की कोशिश करेंगे। अभी तक नहीं हुआ किसी का, क्या बात है? स्टार्ट कर लेते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है। ए, अगर आपको अनसर्टेन रो में दिक्कत है तो आप स्किप कर दीजिएगा एग्जाम में, ठीक है? ओके चलो। In a horizontal line some people are sitting and all are facing in one direction, ठीक है? Less than 3 seats are there between Pavani and Avinash. एक सेकेंड, लेस देन 3 सीट का मतलब क्या है? लेस देन 3 का मतलब 2, 1 या 0 बिटवीन पावनी एंड अविनाश, ठीक है? Pavani, Avinash. Uh, there are 5 seats between Sejal and Amit who is sitting one of the position to the left of Arun, ठीक है? 5 seats between Sejal and Amit. Now my point is कि मैं डायग्राम कहाँ बनाऊंगी? Okay, no problem. 5 seats between Sejal and Amit. Okay, ऐसा हो सकता है या फिर एक न्यू स्लाइड ले लेते हैं बिकॉज ऐसे डायग्राम नहीं बन पाएगा। जस्ट अ सेकेंड, यस अब बनाएंगे डायग्राम क्योंकि अनसर्टेन है, पता नहीं कहाँ तक जाएगी बारी। तो 5 seats between Sejal and Amit, 5 seats between Sejal and Amit.
दो possible cases, Sejal 2 3 4 5, Amit, Amit 1 2 3 4 5, Sejal, ठीक है। फिर उसके बाद and Amit is to the left of Arun. Arvind is sitting second to the left of Arun, who is sitting 3 places away from Amit. Amit से 3 प्लेसेस अवे है कौन? Arun, who is sitting 3 places away from Amit. And Arun के कहाँ पर है Amit? Amit who is sitting one of the places to the left of Arun. Arun के लेफ्ट में है, अरुण के लेफ्ट में अमित है और आ, Arun who sitting 3 places away from Amit, तो यहाँ पर अमित बना है हमारा ऑलरेडी। 3 प्लेसेस हमें किधर करना पड़ेगा, इस तरफ 1 2 3 अरुण आ जाएगा। एक बार रीचेक कर लेते हैं। Amit who is sitting one of the places to the left of Arun, Arun के लेफ्ट में ही है, देखो अरुण के लेफ्ट में 1 2 3 अमित आ गया है, ठीक है, अमित हो गया। इधर भी सेम चीज करेंगे, 1 2 3, 3 प्लेसेस अवे बोला है तो राइट में ही बनाएंगे क्योंकि अमित कहाँ पर है, लेफ्ट में है। 1 2 3 यहाँ पर आ गया, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे no one is sitting to the left of Reshma, but Reshma is not sitting near any vacant seat. अच्छा वेकेंट सीट भी है, ठीक है। At least 8 seats are there between Arun and Jaggu, who sits one of the places to the left of Arun. Arun और जग्गू, अरुण कहाँ है, यहाँ पर है, लेफ्ट ऑफ अरुण बोला है कितने, at least 8 seats are there between Arun and Jaggu, who sits at one of the uh, position left of Arun. Arun से left 1 2 3 4 5 6 7 8 at least है, तो अभी हम 8 ही बना के चलते हैं। यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8, यहाँ पर ऑलरेडी 9 सीट्स हो गई हैं। जग्गू को यहाँ बैठा दो, एटलीस्ट मतलब ज़्यादा भी हो सकती है बट एटलीस्ट 8 होनी चाहिए, ठीक है। Two person are sitting between Sejal and Reshma. Sejal और रेशमा के बीच में 2 पर्सन हैं, बट अभी पता नहीं कहाँ पर है। No one is sitting to the left of Reshma, ठीक है। रेशमा के कोई लेफ्ट में नहीं बैठा है, यानी कि सारे राइट में है। रेशमा लेफ्ट हैंड पे आएगी, ठीक है। रेशमा लेफ्ट हैंड पे आएगी तो यहाँ पर रेशमा को लिख देते हैं। एंड रेशमा और क्या बोला है, two person sitting between Reshma and Sejal, तो यहाँ पर 2 पर्सन सेजल, इसको और थोड़ा उधर लिख लेते हैं।
रेशमा टू पर्सन सेजल, ठीक है। उसके बाद देख रहे हैं अभी हर्षल, मुझे नहीं पता है, लेट्स सी, मैं भी आप ही के सामने सॉल्व कर रही हूँ। टू पर्सन हो गया है। Sunil is sitting to one of the places to the left of Jaggu but four places away from Pavani. अभी पावनी कहाँ है पता नहीं। Not more than two seats are there between Avinash and Arvind, ठीक है। अभी कौन कौन सा स्टेटमेंट हमारा हो गया है उसको हम यहाँ पर हाईलाइट कर देते हैं, ठीक है। हमने five seats between Sejal Amit बना लिया है, लेफ्ट ऑफ अरुण बना लिया है। Arvind is sitting second to the left of Arun, who is sitting यहाँ पे Arun who is sitting three places away from Amit बन गया है। अरविंद को फिट करना है second to the left of Arun, ठीक है। Second to the left of Arun हमको अरविंद को फिट करना है। अरुण के सेकेंड लेफ्ट अरविंद, ये क्या हो गया, रुको रुको एक मिनट, हमको यहाँ पे अरविंद को फिट करना है। अरे क्या हो रहा है, अरविंद यहाँ पर अरविंद, ठीक है। अरविंद के बारे में लास्ट में एक पॉइंट था, more than two seats are there between Avinash and Arvind. Avinash और अरविंद के बीच में मोर देन टू सीट्स है, यहाँ पर भी हो सकती है, यहाँ पर भी हो सकती है, दोनों तरफ से हो सकती है। कुछ और देखते हैं और क्या पॉइंट है, कनेक्टिंग पॉइंट जिससे हम कनेक्ट कर पाए। यहाँ पर Arvind is sitting second to the left of Arun, ये भी हो गया। No one is sitting to the left of Reshma but Reshma is not sitting near any vacant seat, ये भी हो गया, ठीक है। वेकेंट सीट के पास नहीं है, ठीक है। At least eight seats between Arun and Jaggu who sits at one of the places to the left of Arun, ये भी हो गया है। लेफ्ट ऑफ अरुण हो गया है बट एट है या ज्यादा सीट्स है वो अभी नहीं पता। Two person are sitting between Sejal and Reshma, ये वाला हो गया, सेजल रेशमा का हो गया। उसके बाद Sunil is sitting to one of the places to the left of Jaggu but four places away from Pavani. Four places away from Pavani बोला है and one of the places to the left of Jaggu, ठीक है। जग्गू के लेफ्ट में अगर जाएगा, जग्गू के लेफ्ट में अगर जाएगा, यहाँ पर कितने लेफ्ट जाना है, Sunil is sitting one of the position but four places away from Pavani. Pavani ही अभी तक नहीं बनी है, पावनी कहाँ आएगी? पावनी का एक सेंटेंस था ना, Pavani and Avinash less than three seats are there between Pavani and Avinash, ठीक है। Who is not a neighbour of Amit, यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। Amit is not a neighbour of Avinash is not a neighbour of Amit, ठीक है। तो अमित, अविनाश यहाँ पर नहीं आ सकता क्योंकि अमित बैठा हुआ है। अगर यहाँ पर अविनाश आता है अविनाश अगर यहाँ पर आता है हमारा, अविनाश हो गया एंड अविनाश और सेजल पावनी के बीच में कम से कम तीन सीट होनी चाहिए and two seats are there between Avinash and Arvind, more than two seats. ठीक है, अविनाश और अरविंद के बीच में मोर देन टू सीट्स है तो ये तो सिर्फ टू ही हुई, और खिसकाओ इसको, इसको और खिसकाओ क्योंकि यहाँ पर मोर देन टू सीट्स चाहिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन टू थ्री कम से कम, तो ये अविनाश। यहाँ पर अगर पावनी आती है, अगर यहाँ पावनी आती है अविनाश और पावनी के बीच में, यहाँ पर और यहाँ पर दोनों जगह पावनी हो सकती है क्योंकि जीरो वन या फिर टू प्लेसेस हो सकती है अविनाश और पावनी के बीच में। यहाँ ऑलरेडी जग्गू बैठा है तो यहाँ पर नहीं होगा। उसके आगे चलते हैं, उसके आगे क्या पॉइंट था और कौन सा पॉइंट बच गया है ना? अमित का नेबर नहीं है, Sunil is sitting to the one of the places to the left of Jaggu but four places away from Pavni. हाँ, अब four places away from Pavni चलते हैं। पावनी से अगर फोर प्लेसेस अवे जाएंगे तो यहाँ से वन टू थ्री फोर, इन दोनों के बीच में कौन आ जाएगा? यहाँ पर सुनील आ जाएगा, लेफ्ट ऑफ जग्गू भी हो गया है। और क्या बचा, और क्या बचा? Not more than two seats between Avinash and Arvind. Okay, not more than two बोला है। Okay, not more than two, sorry, not more than two बोला है। यही होता है फोकस लूज करने से। एंड यहाँ पर मुझे बार बार स्क्रीन इधर उधर करनी पड़ रही है, उस वजह से भी इशू आ रहा है। सेकेंड पोजीशन यहाँ से यहाँ जाएगा तो यहाँ पर आ सकता है सुनील, या फिर यहाँ पर आ सकता है सुनील, जग्गू और उधर खिसक जाएगा। नॉट मोर देन टू दिया है, हाँ वो मैंने अभी करेक्ट कर लिया प्रकाश, बट ऐसा है ना मुझे बार बार स्क्रीन इधर उधर करनी पड़ रही है तो इसीलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन ज़्यादा क्रिएट हो रहा है। आ, हरदीप ने फिफ्टीन बताया है, अगर फिफ्टीन हम कर रहे हैं, कितने मेंबर्स बन रहे हैं आपके? फिफ्टीन ही बन रहे हैं, बाकी सब लोगों के कितने बन रहे हैं? बिकॉज यहाँ पर काफ़ी टाइम लग जाएगा अगर हम अभी पूरा सॉल्व करते हैं। थर्टीन किसने बताया था? फिफ्टीन ही है। थर्टीन किसने? हर्षल ने बताया था। फिफ्टीन में से आपके कितने वेकेंट सीट आ रहे हैं? थर्टीन है या फिफ्टीन? बिकॉज हर्षल आपने पहले थर्टीन बोला था।
इतने अरेंजमेंट के लिए तो बोर्ड भी छोटा पड़ गया है। देखो कभी ना यहाँ पर बोर्ड तो छोटा पड़ गया है, बट आपको एग्जामिनेशन में क्या करना है, एग्जामिनेशन में आपकी शीट यहाँ पर ऐसे रहती है ना, आप ऐसे यहाँ पे सॉल्व करते हो, अनसर्टेन रो आए ना कभी भी। FCI में तो अगर आपके पास सिर्फ पंद्रह मिनट है नहीं और कुछ बचा है तो ही आप अनसर्टेन करेंगे, वरना आप नहीं करेंगे। आप शीट को इस तरफ से लेकर लिखिएगा तो आपका अनसर्टेन जल्दी बन जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अगर आप लोगों का अरेंजमेंट बना है तो यहाँ पर आप लोग आंसर करिए, बिकॉज यहाँ पे बोर्ड का स्लाइड स्विच करने में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग आंसर करिए। पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं आंसर क्या क्या आ रहे हैं, आप लोगों के आंसर एटलीस्ट मैच हो रहे हैं या नहीं। मैं साइड हो जाऊँ थोड़ा, फटाफट आंसर करिए। फर्स्ट वाला, how many persons there between Jaggu and Arun? How many persons are there between Jaggu and Arun? आपका बना नीरज, या आपका भी नहीं बना है? ओके, जिनका बना है हरदीप, शक्ति, हर्षल, आप लोग बताओ कितने मेंबर्स हैं जग्गू और जग्गू और कौन है अरुण के बीच? स्किप फाइनल। <laughs> हाँ, आप स्किप कर सकते हैं, FCI के एग्जाम में आप स्किप कर सकते हैं, ठीक है। सिक्स आ रहा है हरदीप का। हाँ, I will not be able to comment. Okay, बाकी लोगों का देख लेते हैं। Next question, who are sitting at the extreme end? देखो रेशमा तो बैठी ही है, ये तो पक्का है, रेशमा का तो क्वेश्चन में ही दिया था, बट यहाँ पर बोथ बी एंड डी भी है, आपको ये कंफर्म करना है अरुण भी कोने में बैठा है या नहीं। हरदीप कह रहे हैं अरुण भी कोने पर बैठा है, ठीक है, तो both B and D answer आ जाएगा, ठीक है, very good. Next question, trusting Harshal and Hardeep अभी यहाँ पर। Third from the right end, फटाफट आंसर बताइए, third from the right end कौन है? जग्गू, सेजल, अरविंद, अरुण या फिर कोई नहीं? अरविंद है, ओके। हरदीप तो कह रही है नो। चलो next question, who is sitting third to the left of Avinash? Third to the left of Avinash.
जल्दी जल्दी आंसर बताओ, जल्दी। नो वन, सेजल, पावनी, इधर बी और सी, दैट इज सेजल और पावनी, या फिर डिटरमाइन ही नहीं कर सकते। अगर खाली है, क्योंकि वेकेंट सीट भी है, अगर खाली है तो आप क्या बोलेंगे? नो वन, ठीक है। ए आंसर आ रहा है, ओके वेरी गुड हरदीप, ठीक है, no one is sitting. Hi Rani, okay next question, next question फटाफट आंसर करो। वन, बी से सी प्लस वन, सी से ई प्लस टू, ई से एच प्लस थ्री हुआ है, फिर एच से आई प्लस वन, आई से के प्लस टू, फिर के से एन प्लस थ्री हुआ है, एन से ओ प्लस वन, ओ से क्यू प्लस टू, क्यू से टी प्लस थ्री, टी से यू, यू से डब्ल्यू, तो डब्ल्यू से प्लस थ्री करोगे जेड आएगा, Z plus one A plus two करोगे C, Z A C, option number one. Clear? Okay, बाकी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं नेहा मैम testbook नाम के टेलीग्राम चैनल पर। यहाँ पर अभी जो एमबीटी सेशन हुआ है उसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। और आपको यहाँ पर बाकी जितने भी मेरे सेशन होते हैं उसके अपडेट भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं और यहाँ पर अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। SuperCoaching Banking by Testbook. Homework नहीं है आज, आप इसको स्किप कर सकते हैं। आज आपने कितने क्वेश्चन अभी सही किए हैं, 25 क्वेश्चंस थे पूरे पूरे। क्लास कैसी लग रही है ये भी आप ज़रूर से बता दीजिएगा। मुझे ज्वाइन कर लीजिएगा बिना भूले नेहा मैम testbook नाम के टेलीग्राम चैनल पे। अभी के लिए यहाँ पर हम सेशन को एंड करेंगे। बाकी अगर आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक और शेयर कर देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। एनालिसिस होने वाला है यहाँ पर फोर्थ शिफ्ट का भी, ठीक फाइव थर्टी पे आपको हमारे साथ जुड़ना है। तो अभी चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए bye bye and take care everyone.